नमस्कार दोस्तों आज की सिनवड में आप जानने वाले हैं कि समगर आईडी का EKYC कैसे पता करें NPCI कैसे चेक करें कि आपका NPCI आधार कार्ड से NPCI सक्सेस्फुल कंप्लेट हुआ है कि नहीं हुआ है आपके समगर आईडी के साथ आधार कार्ड NPCI सक्सेस्फुल कंप्लेट नहीं हुआ होगा तब तो आपको समगर के थो जो लाब दिया जा रहा है आपको वो लाब नहीं मिलने वाला है तो आप किस तरह से अपना NPCI स्टेटस चेक करेंगे कि आपका आधार कार्ड आपके समगर आईडी के साथ लिंक है या नहीं लिंक है तो आप समगर आईडी का NPCI स्टेटस चेक करना चाहते है तो आप इस वीडियो में इंड तक जरूर बने रहेगा तो चले दोस्तो वीडियो को स्टेट करते हैं तो दोस्तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा अपने mobile या computer में किसी भी browser को open करना है और browser को open करने के बाद में आपको simply search बार में डाल देना है समगर पोर्टल इतना डालके आपको simply search पे press कर देना है जो लिखा होगा समगर.gov.in और हिंदी में लिखा होगा समगर पोर्टल तो आपको इस वहले website पे जैसे क्लिख करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि समगर पोर्टल की official website को एस तरह का open होके आ चुके है और महात्रपूर्ण जानकारी में सबसे पहले ही बता दे रहा है कि अगर आपका समगर पोर्डल में EKYC नहीं होगा है तो आप यहाँ पर किलिक करके अपना EKYC कंपलेट कर लें नहीं तो आपको समगर के थो जो लाब दिया जा रहा है आपको नहीं मिलने वाला है और इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है बिलिंकिंग का आपसंस होके आ रहा है EKYC करें और नीचे लिखा होगा EKYC इस्थित जाने मतलब इसका होता है NPCI status आपको चेक करना है तो यहाँ पर English में होता है NPCI status चेक करें इहां पर आप देख सकते हैं कि इंगलेज में NPCI status लगकी आही रहा है और आप आपको क्या करना होगा यहां पर लिखाुगा लिखा होगा नीचे देखेंगे कि आपका पूरा डीटेल सो होके आ जाएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका यहाँ पर समगर आईडी सो होके आही रहा है और उसके बाद में आपका समगर में आधार की इस्थित यहाँ पर हाई कि नहीं है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नहीं ही है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सभी की इस्तित जो है यहाँ पर नहीं नहीं किसों होके आ रहा है तो इस कंडिशन में जो है आपको अपने बैंक में जा करके अपना अपने समगर आईडी के साथ जो है अपना आधार कार्ड एंपिसी जरूर एक्टिब करवा लेना है आपको अपने बैंक में भी जा करके अपना बैंक का आधार इस्तित यहाँ पर चेक करवा लेना है और दोस्तों अपना जब समगर आईडी का जो है एक्टिब करवा लेंगे तो आपको किस तरह से चकरना है आपका किस तरह से यहाँ पर सोहुक के आएगा मैं आपको करदेना है अगर मारीजी आपके अपना कीपचर कोर्ड यहाँ पर क क्लिक कर देना है और खोजे पर जैसे किलिक करेंगे ती यहाँ पर आप नीचे देखेंके चाहँ आपका पूरा इस्तितिंप कर सोहुक के आदे यहां पर देखेंगे समगर में आधार की इस्तित यहां पर हाँ लिखके आ जाएगा और बैंक खाते में आधार की इस्तित यहां पर हाँ लिखके आ जाएगा चुका है, मतल alar की सभी का इस्थित यहां पर, ऐYo लिह ए लगबग सभी कविव़ची हूँ चुकी है, आपका dbt link हो Чुका है आपके bank में, आधार 카ण की इस्थित यहां पर सहू हो के आ outline है, और आपकेrze weed नमर भी active हो चुका है आपका DBT से करिए इस्तित भी यहां पर active हो चुका है तो दोस्तों इसी तरह से अपना समगर ID का EKWC बहुती आसानी तरीकर से चेक कर सकते हैं अगर यहां पर आपका EKWC गलत सो हो क्या रहा है नहीं सो हो क्या रहा है तो आप समझेगे कि आपको कोई भी आप मिलने नहीं वाला है तो सबसे पहले आप देरी मत करिए अपना आप जो है अपना समगर ID की इस्तित जो है यहां से आप बहुती आतानी तरीकर से चेक कर लिजिए और उसके बाद में तब आपको जो है समगर ID की सुरो जो लाव निकाला जा रहा है आपको लाव मिल देगा क्योंकि दोस्तों आपके लिए ऐसी वड़े में से बना के लाता रहता हूं तो मिलते हैं एक नए वड़े में